तो हेलो दोस्तों यार, कैसे हो आप सभी लोग? तो दोस्तों यार, आप में से काफ़ी सारे लोगों ने यार मुझसे एक बात पूछी है कि मैं अपने गेम्स को किस तरह से रिकॉर्ड करता हूँ, क्योंकि यार मैं जो अपने गेम रिकॉर्ड करता हूँ वो काफ़ी हाई क्वालिटी में रिकॉर्ड करता हूँ और बिना किसी लैग के। तो मैं अपने गेम को किस तरह से रिकॉर्ड करता हूँ और मैं कौन से सॉफ्टवेयर का यूज करता हूँ वो सब कुछ आपको इस वाले वीडियो में बताऊंगा। और साथ ही साथ में जैसे अगर आप ओबीएस से रिकॉर्ड करते हो अपने गेम को, तो ओबीएस की मैं आपको एक सेटिंग बताऊंगा जिससे आप अपने गेम को काफ़ी अच्छी क्वालिटी में रिकॉर्ड कर सकते हैं, ठीक है। तो एक जो सॉफ्टवेयर है जिससे मैं अपनी गेम्स की वीडियो रिकॉर्ड करता हूँ और दूसरा ओबीएस है जिससे मैं सिर्फ अपनी डिस्प्ले को रिकॉर्ड करता हूँ, ठीक है। डिस्प्ले का मतलब है जब मैं सिर्फ अपना नॉर्मल वर्क कर रहा हूँ, जैसे कि अभी आप देख रहे हो मैं नॉर्मल सिर्फ अपना ओबीएस खोल के रखा हूँ और ये भी रिकॉर्ड हो रहा है। तो आप देख रहे हैं ये सिर्फ नॉर्मल अभी रिकॉर्डिंग हो रही है, फिलहाल मैं अभी कोई गेम नहीं खेल रहा हूँ, लेकिन जब मैं गेम खेलूंगा तब मैं किस सॉफ्टवेयर का यूज करता हूँ वो भी आपको अभी इस वाले वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं ओबीएस की आपको एक सेटिंग बता दे रहा हूँ जिससे आपका गेम काफ़ी अच्छी क्वालिटी में रिकॉर्ड होगा अगर आप अपने ओबीएस से रिकॉर्ड करते हो। जाहिर सी बात है अगर आप ओबीएस से रिकॉर्ड करोगे तो आपको जो लैपटॉप की परफॉर्मेंस है या फिर आप जो पीसी यूज करते हो, आप कुछ भी यूज करते हो, उसके जो परफॉर्मेंस होता है तो उसकी परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा लो हो जाती है और काफ़ी ज़्यादा एफपीएस डाउन हो जाते हैं और परफॉर्मेंस भी काफ़ी ज़्यादा डाउन हो जाती है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा अगर आप कोई भी गेम रिकॉर्ड कर रहे हो तो उस वाले सॉफ्टवेयर का यूज करो जो कि मैं करता हूँ, ठीक है। तो फिलहाल मैं आपको सिर्फ ओबीएस की अभी एक सेटिंग दिखा दे रहा हूँ, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि मैं कौन से सॉफ्टवेयर का यूज करता हूँ और उस वाले सॉफ्टवेयर को कैसे यूज करना है। तो ये है ओबीएस जो कि मेरा खुला हुआ है, ओबीएस स्टूडियो आप देख रहे हैं। और आपने जैसे कि मैं आप देख रहे हैं यहाँ पर डिस्प्ले कैप्चर मेरा चल रहा है और ये मेरी डिस्प्ले कैप्चर हो रही है। तो यहाँ पर मैं आपको ओबीएस की एक सेटिंग बता दे रहा हूँ जिससे आपका गेम काफ़ी अच्छी क्वालिटी में रिकॉर्ड होगा। तो आपको जाना है सेटिंग्स पर, यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा सेटिंग्स, उसके बाद आपको जाना आउटपुट में, ठीक है। आउटपुट में आप जाएंगे और यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा एक स्ट्रीमिंग है और यहाँ पर है एक रिकॉर्डिंग। तो फिलहाल आप देख रहे हो स्ट्रीमिंग तो अभी मेरी स्ट्रीमिंग नहीं हो रही है, इस वजह से स्ट्रीमिंग के लिए मेरी अभी यहाँ पर चेंज करने के लिए आ रहा। तो स्ट्रीमिंग की जो आप रखना चाहते हो वो आप स्ट्रीमिंग के लिए रख लेना, जब भी आप कोई भी लाइव स्ट्रीमिंग करो तो उसके लिए आप जो भी अपनी क्वालिटी रखना चाहो रख सकते हो। और रिकॉर्डिंग में आप देख रहे हो तो यहाँ पर आप मेरी रिकॉर्डिंग क्वालिटी देख रहे हो, इनडिस्क्रिशेबल क्वालिटी है, मैं ठीक से ट्रांसलेट नहीं कर पा रहा हूँ, लेकिन जो ये वाली क्वालिटी, यही क्वालिटी आपको रखनी है जो कि लार्ज फाइल साइज क्रिएट करेगी, आपका क्वालिटी अच्छी आएगी तो आपकी फाइल साइज भी बढ़ा देगा। और रिकॉर्डिंग फॉर्मेट आपको एम पी फोर रखना है, तो ये दो चीज़ें आपको कर लेनी है। और अगर आपका वीडियो एनकोडर यहाँ पर सॉफ्टवेयर पे है तो आपको इसको हार्डवेयर पे कर लेना और N V E C H point two six four, ठीक है। ये सेटिंग जैसे आप यहाँ से जाओ यहाँ से चेंज हो जाती है। फिलहाल अभी मेरी रिकॉर्डिंग चल रही है इस वजह से चेंज नहीं हो रही है, लेकिन ये जो सेम सेटिंग्स है वही यही सेटिंग्स आपको रखनी है। उसके बाद आपको इसको उसके बाद आपको यहाँ पर इसको ओके कर देना। तो इससे आपको क्या होगा, इससे आपकी काफ़ी अच्छी क्वालिटी निकल के आएगी जो भी आप डिस्प्ले रिकॉर्ड करते हो या फिर गेम रिकॉर्ड करते हो। तो फिलहाल अब मैं बात करता हूँ कि मैं कौन सा सॉफ्टवेयर यूज करता हूँ जिससे कि मेरे काफ़ी ज़्यादा हाई क्वालिटी वीडियो रिकॉर्ड होती हैं। तो जैसे कुछ एफपीएस तो लो होते ही होते हैं, जैसे कि ओबीएस आपके काफ़ी ज़्यादा एफपीएस को गिरा देगा, लेकिन जो सॉफ्टवेयर मैं यूज करूँगा वो सॉफ्टवेयर आपके इतना एफपीएस को नहीं गिराएगा। तो मैं यूज करता हूँ GeForce experience और ये nvidia का ही सॉफ्टवेयर है। और अगर आपके पास nvidia का ग्राफिक्स कार्ड है तो आपको इसी वाले सॉफ्टवेयर को यूज करना है अपने गेम को रिकॉर्ड करने के लिए। इस वाले सॉफ्टवेयर में आप 4K 8K तक वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा सॉफ्टवेयर है, मैं आपको थोड़ा सा दिखा भी दे रहा हूँ। फिलहाल मैं इसको डाउन करता हूँ और इस वाले सॉफ्टवेयर को ओपन करने के लिए आपको तो इस वाले सॉफ्टवेयर को ओपन करने के लिए आपको अल्ट प्लस जेड, ठीक है, अल्ट प्लस जेड दोनों को एक साथ प्रेस करना है। तो यहाँ पर आपका दिखाई दे रहा होगा GeForce experience ऑन हो चुका है। और यहाँ पर आपने इंस्टेंट रिप्ले भी आप वो कर सकते हो, अपने रिकॉर्ड कर सकते हो, स्क्रीनशॉट ले सकते हो, फोटो मोड ले सकते हो, ठीक है। फोटो जो आपका डिस्प्ले का या फिर गेम का जो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो तरीके से कह सकते हैं इसको। और यहाँ पर है रिकॉर्ड और ये यहाँ पर ब्रॉडकास्ट, तो यहाँ से आप डायरेक्ट लाइव भी कर सकते हो, ठीक है। आपको ओबीएस की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, यहाँ से आप डायरेक्ट लाइव भी कर सकते हो, ठीक है। लेकिन ओबीएस ज़्यादा अच्छा रहेगा लाइव स्ट्रीम के लिए। मैं इस पर लाइव स्ट्रीम आपको सजेस्ट नहीं करूँगा, इस पर मैं सिर्फ आपको गेमिंग गेम रिकॉर्ड करने के लिए सजेस्ट करूँगा, ठीक है। और यहाँ से आप इसकी परफॉर्मेंस वगैरह सब कुछ यूज़ कर सकते हैं, तो यहाँ से रिकॉर्ड कर सकते हैं आप। तो मैं रिकॉर्ड दिखा दे रहा हूँ। ये यहाँ से स्टार्ट, जैसे आप स्टार्ट पे क्लिक करेंगे, अभी ये काम नहीं करेगा क्योंकि अभी मैं किसी भी गेम में नहीं हूँ। ये देख रहे हो यहाँ पर लिख के आ रहा है supported game is required to use this feature. तो जो गेम आपके पास, अगर जैसे आप कोई गेम खेल रहे हो तभी आप रिकॉर्ड कर सकते हो। तो जैसे मैं एक बार रिकॉर्डिंग सेटिंग दिखा दे रहा हूँ आपको, और आपको जाना सेटिंग्स पे। यहाँ पर आप देख रहे हो मैं मैं रिकॉर्ड करता हूँ 2K में, ठीक है। तो यहाँ पर 4K में भी और 8K में भी, अगर आपका डेस्कटॉप 8K है ना तो आप 8K में भी रिकॉर्डिंग कर सकते हो। ये मतलब बहुत ही ज़्यादा हाई क्वालिटी हो गई। और यहाँ पर फ्रेम रेट तो 60 एफ पी एस ही रहेंगे, इससे ज़्यादा आप नहीं बढ़ा सकते। तो 60 एफ पी एस बहुत है, कोई दिक्कत नहीं है किसी भी गेम को खेलने के लिए 60 एफ पी एस सफिशिएंट है रिकॉर्ड करने के लिए। तो ये कुछ सेटिंग्स हैं इसकी GeForce experience की, जो कि आपको ध्यान रखनी है, और यही सेटिंग्स को आप कर लेना अपने लैपटॉप में या फिर पीसी में। तो ये सेटिंग्स आप चाहो तो वीडियो द्वारा बैक करके भी देख सकते हो। तो मैं इसको कर दे रहा हूँ अभी सेव। और यहाँ से है परफॉर्मेंस, यहाँ से आप अपने लैपटॉप की परफॉर्मेंस वगैरह भी चेक कर सकते हैं डायरेक्ट। और यहाँ पर जैसे आपको शो करना है, यहाँ पर साइड में शो करते हैं कि एफ पी एस कितने आ रहे हैं, तो वो भी आपको बता दे रहा हूँ कैसे करते हैं। तो मैं दोबारा अल्ट पर जेड तो मैं दोबारा अल्ट पर जेड दबाया तो यहाँ पर मेरा दोबारा ऑन हो चुका है। और उसके बाद मुझे जाना है सेटिंग्स में, यहाँ पर दिखाई दे रहा है, यहाँ से आप इसकी ऑडियो खुद की, जैसे आप ये ऑडियो का साइन दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आप ऑडियो ऑफ भी कर सकते हो, ऑलवेज ऑन और पुश टू टॉक, ठीक है। ये किस लिए, जैसे आप रिकॉर्डिंग कर रहे हो ना गेम की, तो यहाँ से आप डायरेक्ट इसकी ऑडियो यहाँ से ऑलवेज ऑन रख सकते हो, तो यहाँ पर आपकी भी ऑडियो रिकॉर्ड होगी और गेम की भी रिकॉर्ड होगी। और ये है वीडियो, वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए, तो यहाँ से आप ऑन कर सकते हो और ऑफ कर सकते हो। तो फिलहाल मैंने ऑफ कर रखा है। तो यहाँ से आप अपने कैमरे की भी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो और गेम के साथ साथ आपकी कैमरे और ऑडियो दोनों रिकॉर्ड होगी, ठीक है। तो, तो जैसे कि मैंने अभी इसको ऑन कर दिया, आप देख रहे हो ऑन हो चुका है मेरा, और मैं कर दूंगा ऑफ, तो यहाँ से ऑफ हो गया, तो यहाँ से हो गया ऑफ। तो मैं ऑफ ही करके खेलता हूँ क्योंकि मैं ज़्यादातर मैं अपनी जो ऑडियो देता हूँ, जो अपना वॉइस, जो कि मैं अपना वॉइस ओवर देता हूँ, वो गेम के बाद में ही देता हूँ। और यहाँ पर इसकी सेटिंग्स वगैरह हैं, तो यहाँ पर देख रहे हो कनेक्ट हड लेआउट, और ये चीज़ है जो मैं आपको बता रहा हड लेआउट, जहाँ से आप अपने यहाँ पर अपना यहाँ पर आप अपना एफ पी एस वगैरह देख सकते हो। तो यहाँ पर कैमरा की पोजीशन आपको कहाँ रखनी है, जो कि कैमरा आप, अगर आप अपना कैमरा ऑन करेंगे तो आपकी पोजीशन कहाँ पर रखनी है, ये चारों तरफ है, यहाँ पर, यहाँ पर कहीं भी रख सकते हो। तो मैं इसको कर दे रहा हूँ अभी ऑफ। स्टेटस इंडिकेटर कि जो आपकी रिकॉर्डिंग का स्टेटस दिखाता है कि आपकी रिकॉर्डिंग का साइन कहाँ पर है, ठीक है। तो ये मैं नीचे रखता हूँ। और ये है परफॉर्मेंस, तो यहाँ पर ऑफ, और जैसे कि अभी मैंने ऑफ कर दिया तो मैं यहाँ पर कहीं पे क्लिक करूँगा तो वो अभी मेरे एफ पी एस शो करेगा यहाँ पर, ठीक है। और आपको लेटेंसी रख रखनी है तो आप यहाँ पर देख रहे हो साइड में अभी हल्का सा कम दिखाई दे रहा है, मैं दूसरी यूज़ करता हूँ बेसिक, ठीक है। तो ये यहाँ पर बेसिक सेटिंग्स आ चुकी हैं जो कि आपका जी पी यूटिलाइजेशन दिखाएगा, सी पी यू यूटिलाइजेशन दिखा देगा और रेंडर लेटेंसी दिखाएगा और एफ पी एस दिखाएगा। तो यहाँ पर आपको एफ पी एस भी दिखाएगा। ये पूरा बेसिक, ये बेसिक सेटिंग्स है। और अब है एडवांस, तो यहाँ पर आपको हर चीज़ दिखाएगा, G P U clock, memory clock, C P U temperature, ये सिर्फ आपको ही दिखाएगा, ठीक है। ये जब आप गेम रिकॉर्ड करोगे तो ये सिर्फ आपको ही दिखाई देगा, लेकिन गेम में रिकॉर्ड नहीं होगा। तो ये थी इसी को सेटिंग्स वगैरह जो कि आपको रख लेनी है। और मैं सिर्फ इसके एफ पी एस ही रखता हूँ, सिर्फ मैं एफ पी एस ही रिकॉर्ड करता हूँ और कुछ नहीं देखता हूँ। तो यहाँ से मैं बैक कर ले रहा हूँ। और अब इसको इंस्टॉल किस तरह से करना है वो आपको दिखा दे रहा हूँ। तो आपको सबसे पहले आपने चले जाना ब्राउज़र में। तो ब्राउज़र में जाने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना है nvidia GeforceExperience, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख रहे हो नीचे आ चुका है Geforce experience, इसको कर लूँगा ऑन। और यहाँ पर ये आ चुका है सॉफ्टवेयर, इसको ओपन करता हूँ मैं। और यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है डाउनलोड नाउ के लिए आ रहा है। तो डाउनलोड नाउ, तो जैसे आप डाउनलोड नाउ पर क्लिक करेंगे तो ये डाउनलोड होने लगेगा। और डाउनलोड करने के बाद मैं आपको बता दे रहा हूँ क्या करना है, ठीक है। तो जैसे इसका डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। तो मेरे पास डाउनलोड रखा है, मैं एक बार मैं मेरे पास डाउनलोड है, तो मेरे पास डाउनलोड है, मैं आपको एक बार दिखा दे रहा हूँ कि इसको इंस्टॉल किस तरह से करते हैं, ठीक है। मैं दोबारा इंस्टॉल कर लूँगा, शायद मेरे पास डाउनलोड नहीं है यार अभी, तो मैं इसको डाउनलोड कर ले रहा हूँ, थोड़ा सा टाइम लेगा। तो ये डाउनलोड हो रहा है अभी, मेरे दस ग्यारह एम बी की स्पीड आ रही है, तो बस डाउनलोड होने वाला है, ठीक है। तो ये डाउनलोड हो चुका है, मैं इसको ओपन कर ले रहा हूँ और जी फोर एक्सपीरियंस ओपन कर ले रहा हूँ मैं इसको, यस। तो ये भी इंस्टॉल हो रहा है मेरा, मैंने इंस्टॉल कर रखा है, लेकिन फिर भी आपको इंस्टॉल करके दिखा दे रहा हूँ एक बार। और इसकी सेटिंग्स वगैरह क्या है वो बता दे रहा हूँ स्टार्टिंग में किस तरह से इंस्टॉल करना है। तो ये भी प्रिपेयरिंग टू इंस्टॉल और एग्री टू, तो यहाँ पर आपको कर लेना है, यहाँ पर आपको कर देना एग्री एंड इंस्टॉल। तो ये भी इंस्टॉल हो रहा है और थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो इसको इंस्टॉल होने देते हैं। यहाँ पर इंस्टॉल तो हो चुका है और लिख के आ रहा है प्रिपेयरिंग प्रिपेयरिंग टू लॉन्च। तो ये ओपन हो चुका है, मेरा पहले से लॉगिन है, ठीक है। यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर आपको अपना लॉगिन करना पड़ेगा। तो यहाँ पर आप अपनी कोई भी ईमेल आईडी या फिर आप जिस काफ़ी सारे लॉगिन के मेथड आते हैं वहाँ से आप इसको लॉगिन कर लें। लॉगिन करना तो आपको आता ही होगा कि किस तरह से कोई भी चीज़ लॉगिन करते हैं, ठीक है। जैसे आप गेम्स वगैरह को लॉगिन करते हैं, जो आप परचेज वाले गेम खेलते हैं उनको जिस तरह से लॉगिन करते हैं उसी तरह से आपको Geforce experience को लॉगिन करना है, ठीक है। लॉगिन करने के लिए मैं अपना एक ईमेल आईडी यूज़ करता हूँ और आपको आपको जिससे भी लॉगिन करना है आप उससे लॉगिन कर सकते हैं। तो यहाँ पर मेरे सारे गेम्स आ चुके हैं जिसमें कि जिस जिसमें कि मैं यूज़ कर सकता हूँ अपने जी फोर एक्सपीरियंस को। और यहाँ पर देख रहे हो कॉल ऑफ ड्यूटी जो मैंने इंस्टॉल कर रखा है, जी टी फाइव है और ओ बी स्टूडियो भी है, लेकिन ये ओ बी स्टूडियो भी तो खैर आता ही है। और यहाँ पर एक क्रू टू, ठीक है, ये वाला गेम भी मैं खेलता हूँ तो ये वाला गेम भी आ चुका है। और इसी तरह से हम इन सारे गेम्स को रिकॉर्ड कर सकते हैं। जो भी गेम आपके यहाँ पर होंगे, जो भी गेम आपके यहाँ पर इंस्टॉल होंगे, वो सारे गेम्स यहाँ पर आ जाएंगे। और यहाँ से कुछ नहीं करना आपको, लेकिन आपको बस अपडेट करने के लिए यहाँ पर ड्राइवर्स पे जाना है। और जैसे आपको कोई भी अपडेट आता है तो यहाँ से आप अपडेट को चेक कर सकते हैं। मेरा तो फिलहाल मेरे ख्याल से पूरा फुल अपग्रेड है।
तो यहाँ पर मेरा अपग्रेड है, यहाँ पर आप देख रहे थे, यहाँ पर मेरा पूरा अपग्रेड है अभी। और जितने भी कोई भी नए गेम आते हैं जो कि nvidia गेम सपोर्ट करता है और GeForce experience सपोर्ट करता है, यहाँ पर आपका आ जाते हैं सारे गेम्स, यहाँ पर आ जाते हैं। जो भी आपके गेम जो न्यू गेम लॉन्च होते हैं वो सारे गेम्स यहाँ पर आ जाते हैं कि ये वाला गेम है जो कि आपका nvidia experience सपोर्ट करेगा, ठीक है। तो ये था आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला था कि मैं अपनी जी टी फाइव की वीडियोस या फिर और भी जो भी गेम्स मैं रिकॉर्ड करता हूँ वो किससे करता हूँ। तो मैं रिकॉर्ड करता हूँ GeForce experience से। तो बेहतर रहेगा कि आप भी इसी से रिकॉर्ड करें अपने गेम्स को। और जैसे कि आप अपने डिस्प्ले को रिकॉर्ड करें तो आप यूज करें अपने ओ बी एस को, जैसे कि मैं यूज कर रहा हूँ अपने डिस्प्ले को रिकॉर्ड करने के लिए ओ बी एस को। तो ठीक है फ्रेंड्स सर, कैसी लगी आपको ये वाली वीडियो? और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर कर देना। और भी इसी तरीके से आपको और भी कुछ भी पूछना हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि और भी ऐसे काफ़ी सारी अच्छी अच्छी वीडियोज़ हैं जो कि मैं आपके लिए लाऊंगा आगे भी। और काफ़ी सारे मोड्स की वीडियो मैंने डाल रखी है जो कि मैं जी टी फाइव में मोड्स को इंस्टॉल करता हूँ, उन सभी मोड्स की वीडियो मेरे चैनल पर डली है, तो वो भी आप देख सकते हो। तो ठीक है फ्रेंड्स सर, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए take care and good bye.